Hi trainees, welcome to our channel. CBSE की तरफ से उनकी official website पर class 10th और ट्वेल्थ की date sheet release हो चुकी है term 2 की। आप ये देख सकते हैं कि मैंने class 10th की date sheet ओपन कर रखी है। तो मैं आपको डिटेल में एक बार सारी date sheet बता देती हूँ कि क्या है, और अभी के अभी आप अपना कॉपी पेन उठाइए और जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उसकी date sheet आप अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर लें। 26 अप्रैल को आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। टाइमिंग रहेगी साढ़े दस से साढ़े बारह बजे। 27 अप्रैल को मेन एग्ज़ाम होगा आपका इंग्लिश, ठीक है, वही साढ़े दस से साढ़े बारह टाइमिंग रहेगी। उसके बाद 28 अप्रैल को आप ये सारा पढ़ सकते हैं, इतने सारे सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम होगा। तो जो भी आपका सब्जेक्ट है आप कॉपी पेन पे उसी पे उसकी डेट नोट डाउन करते जाएं, ठीक है। साथ में आप कोड भी नोट कर सकते हैं, जैसे होम Science अगर आपने ऑप्ट किया है तो सेकेंड मई को होम Science का होगा, ज़ीरो सिक्स फोर उसका कोड रहेगा। उसके बाद Maths का अगर मेन एग्ज़ाम हम देखें थर्सडे को फिफ्थ मई को आपका Maths का पेपर होगा, Standard का भी और Basic का भी। कोड भी साथ में लिखा है zero four one and two four one, ठीक है। उसके बाद सीधा Science पे अगर हम आए तो टेंथ मई को आपका Science का आता है, मतलब कि पाँच मई को आपका Maths का है और टेंथ मई को आपका Science का है। बीच में आपको फोर डेज़ मिल जाएंगे जहाँ पे आप अच्छे से Science की तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपने पंजाबी ऑप्ट कर रखी है तो थर्सडे को ट्वेल्थ मई को आपका पंजाबी होगा, मतलब Science के बाद आपको एक दिन मिल जाएगा पंजाबी पढ़ने को। उसके बाद Social Science है फोर्टीन्थ मई को, ठीक है। और अगर Science के बाद सीधा Social Science आप दे दोगे तो आपको तीन दिन Social Science पढ़ने में मिल जाएंगे। तो अच्छा गैप दे रखा है सभी सब्जेक्ट्स में, तो बहुत अच्छी date sheet बनाई है, ठीक है। अगर हिंदी कोर्स ए या कोर्स बी जिन्होंने ऑप्ट किया हुआ है वो वेडनेसडे एटीन्थ मई को होगा। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट में आप सारे ये पढ़ सकते हैं सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं। कंप्यूटर्स जिस जिन्होंने रखा है ट्वेंटी थर्ड मई को उनका कंप्यूटर्स का होगा, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ट्वेंटी फोर्थ मई, मतलब कि ट्वेंटी फोर्थ मई को आपके एग्जाम्स ख़त्म हो जाएंगे। नीचे कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखी रखी हैं, आप खुद से पढ़ सकते हैं। ये आ, आपको हैंड सैनिटाइज़र ट्रांसपेरेंट बॉटल में लेकर जाना है, आपको अपना मास्क के साथ नोज़ माउथ कवर करना है, सोशल डिस्टेंस बनाए रखना है, वही प्रिकॉशंस हैं जो आपको फॉलो करनी है। हाँ, क्वेश्चन पेपर रीड करने के लिए आपको पंद्रह मिनट पहले रीडिंग टाइम ज़रूर दिया जाएगा। तो ये सारी date sheet है थी जो मैंने आपको अच्छे से दिखा दी है। तो आप वीडियो को पॉज करके भी नोट डाउन कर सकते हैं या CBSE की official website से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope आपको सारी date sheet समझ में आ गई होगी। तो ऑल द बेस्ट। जल्दी से अगर अभी तक पढ़ना स्टार्ट नहीं किया तो पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.